किसान यूनियन के ग्राम प्रधान हनुमान रावत हिजामपूर मजीगाओं ने अंसल कंपनी से सौधे बाजी करके सुरक्षित जमीन वपी ड़्यूडी की सौड़क तक कटवा दे वफर्जी मुकत में लगवाने की भी धंकी दे रहे पुलिस वालों ने दी सूरच प्रधान हसनपूर हेवली को पुलिस वालों ने कहा एक बार मुकत मा लगवाया था आज भी समझ नहीं आ रहा नेतागिरी करोगे तो फिल से मुकत में फसा देंगे और जिनकी भर कोट का चेहरी के चक्कर लगाते फिरो अंसल कंपनी के दबाव में छेतरी पुलिस कर रही है मानामान ग्राम छेतरवासियों को मुकदमा लगवाने की धमकी कई बार दे चुगी है पुलिस यहां पेगजूट होने का कारण है कि हमारा यह सैकड़ो वर्ष पुराना रास्ता है जो पी डवलू डी का है और इसको अंसल कंपनी द्वारा और कुछ किसान यूनियन के जो है लोगों से मिल करके या ग्राम परधान से मिल करके हनोमान रावस से मिल करके सौधे बाजी करके इसको जो है कटवा दिया गया है इसलिए हम लोग इसका बिरोध कर रहे हैं अंसल का कि यह जो है गलत तरीके से रोड कटवाई गई है एक बार पहले वी रास्ता कटा था तो सब लोग मिल करके परधान जी के सौजने से बना था फिर दो बारा से वही हा सब्सक्राइब में यह पूरे पहले से बना हुआ है और यह हमारे लोगों के एक लौता रास्ता है नीजापूर मजगमावा अहसंदपूर खेवली को जोडने के लिए एक लोटा रास्ता है। अगर मेरी बात अगर मुकमिंतरी योगी अधितना जी तक अगर पहुचेगी तो मैं यही चाहूंगा कि मेरी मुझे सुना जाए मेरे उपर फरजी मुकदमे लिखे गए अंसल के द्वारा तीन मुकदमे नौंबर महिने में मेरे उपर लिख दिये गए जो फरजी हैं। चोरी तक के मुझे मेरे उपर साबित किया गया हूं मगर जाकी मैं एक पैसे का कहीं से गुनेगार नहीं रहा हूं। और मुझे कितने परलोभन दिये गए अंसल कंपनी द्वारा एक सच्छा मधिकारियों के द्वारा मुझे परलोभन दिया गया। इसी का जो है रीजन है कि जो मेरे उपर फरजी मुकद में लिखे गया है। अच्छा मलब आपको पैसे उसे भी देने के कोजिस के लिकिन जो है। कई बार मेरे साथ सौधे बाजी करने का परियास हुआ है। इस रास्ते में भी सौधे बाजी हुई है। किन लोगत हुई है। कुछ आप लोग जानकारी है। मैं हमारे परदान जी है। गराम परदान जी इतना बड़ा बवाल हो गया। सारी पुलिस आगे। बगर में परदान जी नहीं आ पाए। परदान जी खुद खड़े हो करके इस रास्ते को खुदवाये हैं। और आज बुलवाने पर लोग बुला रहे हैं गाउं के लोग बुला रहे हैं और यह आ नहीं रहे हैं। क्यों नहीं आ रहे हैं। अच्छा सब लोग गाउं के लोग इवजूट हुए हैं। वो परदान नहीं आ रहे हैं। कल का इस रास्ते पर हम दर्नाफरत असन करेंगे। पूरा छेत्र इससे अक्रोसित है और परेशान है क्योंकि यह एक लौता रास्ता है। और यहां निजामपूर मजगाओं में मार्केट है। और इस बगल में भेढ़न खेड़ा में एक बिद्या पब्लिक स्कूल है। इसकूल आने जाने के लिए बच्चों के रास्ता बादित हो रहा है। और अनसल ने जो एक कर्टूच की है यह बहुत ही गलत कर्टूच है। इस रास्तों में इतना दना पानी भंता बारिश के मौतामा भी है। आप बताएं रास्तों में वच्चे कैशे निकलेंगी है। वच्चे चोड़ चकें।